हैलो दोस्तो आपके अपने चैनल इस टाउग यात्रा विद्विसाल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं तारसन प्रोडक्ट इस कंपनी के उपर यहाँ पे हम लोग बाते करने वाले हैं ठीके सो दोस्तो अभी आप देख सकते हैं कि हम लोग निफ्टी इंदेक्स में यहांपे देखने को मिलिए अगर यहां पे चार्ट देखेंगे तो जहां से बारा बज़े के बढ़ा सकते हैं Daversation के उपर बैत करने वाले तो Tarsin के ऊपर ही हम लोगों को साथ सारा फुकस्य रहने वाला है करीप 10.50 की गिरावाट के साथ ये हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है लेकिन दोस्तों यहाँ पे हम लोग अगर Tarsan product को देखे तो आप देखे इस company में हम लोगों को 0.44% की यहाँ पे हरे निसान में ही हम लोगों को देखने को मिल रही है और उससे भी अच्छी बात यहाँ पे आप इनके चार्ट में देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो इसकी भी ओपनिंग एक अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिलिए जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि उसके बाद आप देखिए एक बड़ी rally भी अगर यहाँ पे हम लोग देखें तो हम कह सकते हैं कि जहाँ से बंद हुई है वहाँ से अगर देखा जाए तो एक परशन से ज्यादा की rally थी लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा profit booking हुआ लेकिन previous close से देखें तो करीब 2% की आज के दिन में इस कंपनी में हम लोगों को rally देखने तो यहाँ पे एक positive sign यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल ला है जो कि बहुत अच्छी hint यहाँ पे यह कंपनी हम लोगों को यहाँ पे दे रही है जो कि हमारे लिए जो कि इस company के shareholder से उनके लिए बहुत थी अच्छी ख़़़र हम कह सकते हैं यह उनके लिए देखने को म पिछले 5 दिन के performance की बाते करें तो आप देखिए कि अभी 5 दिन में ये 1% से ज़्यादा की rally यहाँ पे दे रही है एक महिने की बाते करें तो आप लोगों को यहाँ पे मालूम होए कि इसमें हम लोगों को लगातार भी quality ही देखने को मिली अभी भी आप देख सकते कि 22-23% की गिरावाट ही इसमें हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जा रही है अभी भी दोस्तों अगर आप लोगों के मन में ये सवाल है कि इस company में हम लोगों को क्या करना चाहिए जो कि back to back मैं हर दिन इस company से लेटर आप लोगों को अपडेट देता हूँ ठीके तो यहाँ पे मैं फिर से आप लोगों को यही बोलूँगा कि company को यहाँ पे आप लोगों को hold करके चलना चाहिए क्यों hold करना करके चलना चाहिए उससे लेटर भी मैंने आपको कई बार आप लोगों को बताया हुआ है कि फिर से मैं एक बार repeat कर देता हूँ कि company यहाँ पे fundamental strong देखने को मिलती है company growing mode में देखने को मिल लएए अभी इसके basis पे अगर आप चाहे तो इस company को hold करके चल सकते है and इस position अगर आप चाहे तो इस company को यहाँ पे buy भी करके चल सकते है आप अगर high level पे खर दे हुए है तो इस level पे आप खरीदी है ताकि average होके company का जो price हो वो थोड़ा सा नीचे हो जाए आपका जो price होगा वो average होके नीचे आ जागा तो अच्छी बात यहाँ पे आप लोगों के लिए हो जाएगी इसमें जो गिरावट यहाँ पे हुई थी करीब 30-35% तक की गिरावट आप लोगों को यहाँ पे overall इस company में देखने को मिली थी तो वो इसके value sense के कारण यहाँ पे हुई थी जो कि हम कह सकते कि अभी ठीक होते हुए हम लोगों को देखने को मिला है तो अभी इस company related जो चीज आपको बतानी थी वो सभी मैंने आपको बता दी सो मिलते हैं नक्ष बीडियो में नक्ष टाप्पे के साथ तब तक के लिए जाहिन